आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि उनकी सरकार का लक्ष्य भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है। राष्ट्रीय प्रेस दिवस के मौके पर आज प्रदेशभर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन। उज्जैन में केंद्रीय संचार ब्यूरो भोपाल द्वारा विकसित भारत दो पर आधारित पांच दिवसीय प्रदर्शनी की हुई शुरुआत और प्रदेश में ठंड का असर होने लगा तेज, मौसम विभाग ने आगामी दिनों में ठंड बढ़ने का जताया अनुमान। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा कि उनकी सरकार का लक्ष्य वोट बैंक की राजनीति से परे हटकर भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है। एक निजी मीडिया संगठन द्वारा आयोजित लीडरशिप समिट कार्यक्रम को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि उनकी सरकार लोगों के लिए लोगों द्वारा प्रगति के मंत्र के साथ काम कर रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि जब लोग उनकी सरकार पर भरोसा दिखाते हैं तो विकास पर भी उसका अच्छा प्रभाव पड़ता है। श्री मोदी ने यह भी कहा कि 2014 में देश का केंद्रीय बजट लगभग 16 लाख करोड़ रुपए था और आज ये 48 लाख करोड़ रुपए है। प्रधानमंत्री ने कहा कि उनकी सरकार ने हर घर में गैस कनेक्शन देने को प्राथमिकता दी है। उन्होंने कहा कि 2014 में 14 करोड़ गैस कनेक्शन थे और अब ये संख्या 30 करोड़ से अधिक है। श्री मोदी ने कल्याणकारी योजनाओं का जिक्र करते हुए कहा कि इन योजनाओं से लाखों लोगों को लाभ मिला है।
आयुष्मान भारत योजना के तहत मुफ्त इलाज से गरीबों के एक लाख दस हजार करोड़ रुपए बचे हैं। जन औषधि केंद्रों में 80 परसेंट डिस्काउंट पर मिल रही दवाइयों से नागरिकों के तीस हजार करोड़ रुपए बचे हैं। उजाला स्कीम से लोगों को बिजली बिल में बीस हजार करोड़ रुपए की बचत हुई है। स्वच्छ भारत मिशन के कारण बीमारियां कम हुई और इससे गांवों में हर परिवार के करीब पचास हजार रुपये बचे हैं। यूनिसेफ का कहना है कि जिस परिवार के पास अपना टॉयलेट है उसके भी करीब सत्तर हजार रुपये बचे हैं। जिन 12 करोड़ लोगों के घर पहली बार नल से जल आया है, WHO ने उन पर भी एक स्टडी कराई है।
आज देश भर में राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जा रहा है। समाज में स्वतंत्र और उत्तरदायी प्रेस की महत्वपूर्ण भूमिका के सम्मान में हर वर्ष 16 नवंबर को प्रेस दिवस मनाया जाता है। 1966 में आज ही के दिन भारतीय प्रेस परिषद ने काम करना शुरू किया था। परिषद यह सुनिश्चित करती है कि प्रेस उच्च मानकों को बनाए रखे और किसी धमकी और प्रभाव के आगे नहीं झुके। ये दिवस न केवल प्रेस की उपलब्धियों को दर्शाता है, बल्कि पारदर्शी और शिक्षित समाज के निर्माण में इसके उत्तरदायित्व को भी बढ़ावा देता है। भोपाल रेल मंडल द्वारा रेल मदद पोर्टल ऐप पर 24 घंटे रेल यात्रियों की सहायता और शिकायतों का निपटारा सुनिश्चित किया जा रहा है। मंडल रेल प्रबंधक देवाशीष त्रिपाठी ने बताया कि मंडल यात्रियों को सुरक्षित और आरामदायक यात्रा प्रदान करने के साथ ही उनकी समस्याओं का तुरंत समाधान करने के लिए तत्पर है। रेलवे ने शिकायत और सुझावों को समायोजित करने के लिए हेल्पलाइन नंबर एक तीन नौ सहित सभी माध्यमों को रेल मदद पोर्टल और ऐप में एकीकृत कर दिया है। इसके अंतर्गत शिकायतों का निस्तारण समय सीमा के भीतर किया जाता है एवं निस्तारण के पश्चात शिकायतकर्ता को सूचना दी जाती है और उनसे फीडबैक भी मांगा जाता है, जिससे सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार हो सके। जबलपुर के वेटरनरी कॉलेज में महाकौशल विज्ञान मेले का आयोजन किया गया है। मेले में MP पावर ट्रांसमिशन कंपनी का स्टॉल आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार की थीम पर जबलपुर में पहली बार आयोजित महाकौशल विज्ञान में नवीनतम तकनीक का उपयोग कर बनाए गए गैस इंसुलेटेड सबस्टेशन का मॉडल, परंपरागत एयर इंसुलेटेड सबस्टेशन के मॉडल प्रदर्शित किए गए हैं। अब समाचारों में वक्त है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब पर Madhya Pradesh news All India Radio channel पर और फेसबुक साथ ही एक्स प्लेटफॉर्म पर AIR न्यूज़ भोपाल पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot I N पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर समाचारों में आप सभी का स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नाइजीरिया, ब्राजील और गयाना की पांच दिन की यात्रा पर रवाना हो गए हैं। श्री मोदी ने कहा कि नाइजीरिया में उनकी यात्रा सामरिक भागीदारी की शुरुआत का अवसर प्रदान करेगी, जो लोकतंत्र और बहुलवाद को साझा विश्वास पर आधारित होगी। श्री मोदी ब्राजील में उन्नीसवीं जी ट्वेंटी शिखर बैठक में ट्राइका सदस्य के रूप में भाग लेंगे। श्री मोदी ने आशा व्यक्त की कि एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य के दृष्टिकोण के अनुरूप अर्थपूर्ण चर्चा होगी। वहीं श्री मोदी और गयाना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली साझा विरासत, संस्कृति और मूल्यों पर आधारित अपने अनूठे संबंधों को सामरिक दिशा प्रदान करने के लिए विचारों का आदान प्रदान करेंगे।
केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्री जीतन राम मांझी ने आज नईदिल्ली में तिरतालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के मंडप का उद्घाटन किया। इस वर्ष मंडप का विषय हरित एमएसएमई है। मंत्रालय ने बताया कि मंडप सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों द्वारा व्यवसाय संचालन में बदलाव के लिए स्वच्छ और हरित प्रौद्योगिकियों को अपनाने पर जोर देता है। इस वर्ष मंडप में उनतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के दो सौ प्रदर्शक भाग ले रहे हैं। उज्जैन के कार्तिक मेले के केंद्रीय संचार ब्यूरो भोपाल द्वारा विकसित भारत दो पर आधारित पांच दिवसीय फोटो प्रदर्शनी जन जागरूकता कार्यक्रम का शुभारंभ सांसद अनिल फिरोजिया ने किया। कल से शुरू हुई यह प्रदर्शनी 19 नवंबर तक आम लोगों के अवलोकनार्थ रहेगी। इस प्रदर्शनी में केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजनाओं और कार्यक्रम की विस्तृत जानकारी प्रदर्शित की गई है। प्रदर्शनी में कार्यक्रमों से संबंधित जानकारी आधारित प्रश्न मंच जैसे कार्यक्रमों के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जाएगा। प्रदेश में ठंड का असर तेज होने लगा है, वहीं अब कोहरा भी छा रहा है। आज सुबह ग्वालियर, भिंड और निवाड़ी में मध्यम कोहरे का असर देखने को मिला। मौसम विभाग ने प्रदेश के उत्तरी हिस्से यानी ग्वालियर चंबल में ठंड बढ़ने का अनुमान जताया है। यहाँ रात का तापमान दो डिग्री तक लुढ़क सकता है। ऐसा मौसम 20 नवंबर तक बना रहेगा। भोपाल, इंदौर, जबलपुर में भी सर्दी बढ़ेगी, जबकि पचमढ़ी, अमरकंटक सबसे ठंडे रहेंगे। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर वेद प्रकाश सिंह ने बताया कि प्रदेश में पिछले तीन दिन से ठंड का असर ज्यादा बढ़ा है। इसकी वजह उत्तर पूर्वी हवाओं का असर कम होना है। वहीं पहाड़ों में जेट स्ट्रीम हवाओं का चलना है। ये हवाएँ प्रदेश के उत्तरी हिस्से में भी आ रही हैं। इस वजह से शुक्रवार से मौसम में बदलाव देखने को मिला है, जो अगले कुछ दिन और बना रहेगा। उन्होंने बताया कि हवा का रुख जब उत्तर पश्चिमी हो जाएगा और पहाड़ों पर बर्फबारी होगी, तब तापमान में और गिरावट होगी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नर्मदापुरम में पहली बार राष्ट्रीय स्तर की शाले अड़सठवीं शतरंज और बैडमिंटन प्रतियोगिता कल 17 नवंबर से शुरू होगी। प्रतियोगिता में 29 राज्यों के 1350 खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। प्रतियोगिता 21 नवंबर तक चलेगी। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के विशेष प्रयास से गुना जिले के किसानों को 2600 मीट्रिक टन डीएपी की सौगात मिल गई है। कला, साहित्य, संस्कृति एवं सामाजिक सरोकारों की गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए अशोकनगर में आज आईसेक्ट प्रधानमंत्री कौशल केंद्र वनमाली सृजन केंद्र का उद्घाटन किया गया।
झाबुआ जिले में 15 नवंबर से 15 दिसंबर तक चलने वाले राजस्व महाअभियान को लेकर अनुविभागीय अधिकारी राजस्व ने बैठक लेकर जरूरी निर्देश दिए। जबलपुर जिले में तेरह हजार की रिश्वत लेते पटवारी को लोकायुक्त ने रंगे हाथों पकड़ा। खंडवा में रिहायशी इलाके में चल रहे अवैध मैरिज गार्डन पर निगम की बड़ी कार्रवाई कर गार्डन को सील किया गया और सीहोर जिले में पंचायतों के रिक्त पदों के लिए उपनिर्वाचन का कार्यक्रम घोषित कर दिया है। चुनाव के लिए नाम निर्देशन पत्र 18 नवंबर से 25 नवंबर तक लिए जाएंगे। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।